अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। वीवर्स, आज हम रीड करेंगे urdu novel Junooniyat का पार्ट थर्टीन। इस नावल की राइटर हैं Areej Shah। उम्मीद है, उम्मीद करती हूँ कि ये नावल आपको पसंद आ रहा होगा। तो चलते हैं नावल की तरफ। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं मुमकिन था। वो इस शख्स से कोई उम्मीद नहीं लगा सकती थी। अभी तक तो यही नहीं समझ पाई थी कि वो इससे शादी क्यों कर रहा है, तो ऐसे में इस शख्स से उम्मीद लगाना सरासर बेवकूफ़ी थी। गिरगिट की तरह अपने रंग बदल दे, उसे बिल्कुल भी अंदाज़ा ना था। वो इस आदमी पर बिल्कुल यकीन नहीं कर सकती थी। उसने बचपन से इसके साथ कोई अच्छा सलूक नहीं किया था, तो अब कैसा हो सकता था? वो सिर्फ दिखावा कर रहा था। शादी के बाद उसने अपने सारे रंग बदल लेने थे, लेकिन फ़िलहाल वो इसके लिए अच्छा सोच रहा था, इसके लिए इतना ही काफ़ी था। वो किताबें उठाकर सबसे निगाहें बिछा कर ऊपर चली गई थी। कमरा अंदर से बंद करते हुए वो बिल्कुल पुरसकून हो गई थी। बाहर से कोई भी आवाज़ अंदर नहीं आ रही थी। यहाँ वो सुकून से पढ़ सकती थी। गर्मियों में अक्सर ये कमरा खदाश के इस्तेमाल में रहता था, जबकि सर्दियों में वो ये कमरा नहीं, उन्हें बिल्कुल नीचे वाला कमरा इस्तेमाल करता था। और फिर जब दादा जान बीमार हुए तो वो मुस्तकिल नीचे वाले कमरे में शिफ्ट हो गया। अब तो तकरीबन एक डेढ़ साल से ये कमरा इस तरह वीरान पड़ा था, जो आज इसके लिए फ़ायदेमंद साबित हो रहा था। वो मरी के एक बहुत ही खूबसूरत इलाके में आए थे। इसके मुताबिक तो वो सिर्फ दो से तीन दिन के लिए यहाँ आए थे, लेकिन अब उसे पता चला था कि वो तीन हफ्तों के लिए इस हट को बुक करवा चुका है और अगले तीन हफ्तों तक वो यहीं पर रहने वाले हैं। वो ये तो समझ चुकी थी कि इसका शोहर एक बहुत ही अच्छा इंसान है, लेकिन वो दिल का भी इतना अच्छा और मोहब्बत करने वाला साबित होगा उसने कभी नहीं सोचा था। वो जितना अपने रब का शुक्र अदा करती कम था। कभी कभी उसे लगता था कि ये सब कुछ बदल जाएगा, बिल्कुल किसी ख्वाब की तरह। वो कभी ना कभी इस ख्वाब से बाहर निकल आएगी और असल दुनिया का रंग देखेगी। लेकिन ज़रियाम का चाहतों से भरा अंदाज़ उस दुनिया में, इस दुनिया में यकीन दिल करने पर मजबूर कर चुका था। इस दुनिया पर यकीन करने पर मजबूर कर चुका था। वो इसके साथ बहुत खुश थी। यहाँ आने से पहले वो उसे इसके माँ बाप से मिलवा कर लाया था। उसकी माँ इसके साथ लगी ना जाने कितनी देर रोती रही। वो उन्हें यकीन दिलाता रहा कि वो इनकी बेटी का बहुत ख्याल रखेगा। कितने मान और मोहब्बत से कहा था इस शख्स ने कि वो किसी फजूल की रस्म को नहीं मानता। इसके लिए इसकी बीवी है जिसकी वो न सिर्फ इज़्ज़त खुद इज़्ज़त करता है, बल्कि अपने ख़ानदान में इज़्ज़त करवाना जानता भी है।
वो अपनी बीवी को कभी तन्हा नहीं होने देगा। इसके हर कदम पर साथ खड़ा रहे मिलेगा। वो इसकी बातों को सोचते हुए खूबसूरत नज़ारों में गुम थी जब उसे अपने इर्द गिर्द शाल महसूस हुई और एक नरम गरम सा मज़बूत एसार। तुम्हें बीमार होने का शौक़ है क्या? पहले ही जब से यहाँ आई हो नाक के सुर करके बैठी हो और अब बिना शाल बिना किसी गर्म कपड़े के यहाँ बाहर सर्दी में खड़ी हो। खुदकुशी करने का ये तरीका हलाल तो नहीं लगता। वो इसके बाजू सहलाते हुए उसे अपने सार में कैद किए बोल रहा था, जबकि इसकी बात पर वो मुस्कुरा दी। अल्हम्दुलिल्लाह इतनी हसीन ज़िंदगी मिली है, मैं तो कभी ऐसा सोच भी नहीं सकती। इसमें उसने मुस्कुराते हुए इसके सीने पर सर रखा था। क्या बात है, लगता है मेरी मिसिस को ज़रूरत से ज़्यादा हसीन ज़िंदगी मिल गई है। ज़रा मुझे भी इस हसीन ज़िंदगी का एक नज़ारा करवाओ। वो इसके सुर्ख लबों को झुक कर चूमते हुए पीछे हटा। वो शर्मा कर सर झुका गई। वो काफ़ी मीठा नज़ारा है, मुझे तफसील से देखना चाहिए। वो अचानक ही उसे अपनी बाहों में उठाते हुए बोला तो इसकी कुर्बत पर वो दिल थाम कर रह गई। वो ऐसा करने वाला है, ये तो उसने सोचा भी नहीं था। जबकि ज़रियाम इसकी सोचों को नज़रअंदाज करता उसे यूं ही बाहों में उठाए अंदर ले आया था। उसकी आंख खुली तो उसने थोड़े से फासले पर इस शख्स के बिस्तर को लगे देखा था, जबकि टाइगर वहीं पर आराम से बैठा हुआ था। उसे एक लम्हे के लिए इस कुत्ते से खौफ आया था, जबकि जिस तरह वो आराम से बैठा था वो भी आराम से बैठ गई, बिना कोई हरकत किए वो उसे देख रही थी, जबकि हर तरफ नज़र घुमाते हुए वो शाजिम को ढूंढ रही थी। कल रात न जाने कब वो सोई थी, उसे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था। चल चल कर वो बहुत बुरे तरीके से थक चुकी थी, लेकिन फिर अब उसे एहसास हो रहा था कि इस तरह किसी गैर मर्द पर भरोसा करके वो इतनी बेफिक्र नहीं हो सकती थी। अगर कल रात इस आदमी की नीयत ख़राब हो जाती और वो इसके साथ कुछ उल्टा सीधा कर देता तो वो कैसे अपने नाना को अपना चेहरा दिखाती। वो था तो एक आदमी ही ना, वो किसी गैर इंसान पर इस कदर भरोसा हरगिज़ नहीं कर सकती थी। उसे रह रहकर खुद खुद पर गुस्सा आ रहा था। इसके गिर्द इसका जैकेट लपेटा हुआ था, जबकि इसका बिस्तर भी काफ़ी ज़्यादा फासले पर था। मतलब वो भी इसकी इज़्ज़त का मफ़हूम बहुत अच्छे तरीके से समझता था। वो बुरा इंसान हरगिज़ नहीं था, वरना कल से लेकर अब तक उसे ऐसे बहुत सारे मौके मिल चुके थे जिसमें वो इसका फ़ायदा उठा सकता था, लेकिन इस शख्स ने ऐसी कोई गलत हरकत नहीं की थी और ना ही घटिया मजाक इसके साथ किया था। यही इसके ख़ानदानी होने का सबूत था। वो एक गैर मर्द के साथ थी लेकिन महफूज थी। थोड़ी देर उन्हीं सोचों में गुम वो सामने जंगल की तरफ देख रही थी जब वो अपने कंधे पर कुछ लटकाए हुए इसकी तरफ आते नज़र आया। कहाँ चले गए थे तुम मुझे छोड़कर, वो भी अपने इस कुत्ते सॉरी टाइगर के पास। अगर ये मुझे खा जाता तो। वो फ़ौरन इसके पास भागकर आई थी। कितनी देर से वो जो डर टाइगर से उसे बेवजह में लग रहा था वो अब ख़त्म हो चुका था।
खाने के लिए कुछ ढूँढने के लिए गया था। तुम्हें रात को भूख नहीं लग, लगती थी लगी थी, अब तो लगी होगी ना। सोचा तुम्हारे जागने से पहले नाश्ते का इंतज़ाम कर लेता हूँ, फिर अपना सफ़र शुरू करेंगे। पता नहीं कब तक जंगल से निकलना होगा। How sweet, तुम मेरे लिए सुबह सुबह जंगल से फ्रूट ढूंढ कर लाए हो। तुम कितने अच्छे हो, thank you. वो इसके हाथ से फ्रूट्स लेते हुए वहीं पानी के साथ पानी से धो कर खाने लगी। शाज़म एक लम्हे में समझ गया कि ये इतनी प्यारी शक्ल बनाकर इसने thank you बोला है, वो सिर्फ अपनी भूख के ख्याल से ही बोला है। फ्रूट्स के साथ नाश्ता करने के बाद वो अपना सफ़र दोबारा शुक्र शुरू कर चुके थे। वो काफ़ी देर बिना कुछ भी बोले इसके पीछे पीछे चलती रही तो उसे कुछ हैरत हुई। वो कुछ बोल क्यों नहीं रही थी। वो ये अंदाज़ा तो लगा चुका था कि वो बहुत ज़्यादा बातूनी लड़की है और बिन बोले बिना ना तो रह सकती है। क्या हुआ, तुम ठीक हो ना? कुछ बोल क्यों नहीं रही? तबीयत ठीक है ना तुम्हारी? वो थोड़ा फ़िक्रमंद होते हुए पूछ रहा था। हाँ तबीयत तो ठीक है, लेकिन मेरा गला सूख रहा है, मुझे प्यास लगी है, वो बड़े ही मासूम अंदाज में बोली थी। बहुत प्यारी सी लड़की थी वो। इस वक्त जितनी बड़ी मुसीबत में फंसी हुई थी वो कुछ भी नहीं कह रही थी, लेकिन इतना चलने के बाद प्यास लगना आम सी बात थी। पानी किस तरफ मिलेगा मुझे अंदाज़ा नहीं। अब तो हम इस आबशार से भी बहुत आगे निकल आए हैं, तो पानी का इंतज़ाम कहाँ से करके दूँ? तुम थोड़ी देर सब्र कर लो, हो सकता है आगे कहीं से पानी का कोई बंदोबस्त हो जाए। वो उसे देखते हुए कहने लगा तो रिदम ने सिर्फ हाँ में सर हिलाया और एक बार फिर से चलने लगी। तुम बहुत अच्छे इंसान हो, तुमने इस मुसीबत में मेरी मदद की। अगर तुम्हारी जगह कोई और होता तो मेरी मदद कभी ना करता। मैं तुम्हें अपने नाना से मिलवाऊंगी। मेरे नाना बहुत अच्छे हैं, मुझसे बहुत प्यार करते हैं। वो इस चीज़ का जिक्र नहीं करना चाहता था, लेकिन वो खुद ही बता रही थी तो वो भी बहुत गौर से सुनने लगा और फिर दिलचस्पी से पूछने लगा, तुम्हारे नाना हैं और तुम्हारी फैमिली, मेरा मतलब है तुम्हारे वालिदैन, बहन भाई? वो बहुत दिलचस्पी से मौज़ू शुरू कर चुका था, जबकि दादा जान कह चुके थे कि इसके यहाँ आते हैं कि वो खुद ही उसे सब कुछ बता देंगे, लेकिन शायद वो इसी से सब कुछ सुनना चाहता था। मेरे वालिदैन नहीं हैं, मैं छोटी सी थी जब वो इंतकाल कर गए, और ना ही मेरे कोई बहन भाई है। नाना ही हैं सिर्फ मेरे इस दुनिया में, जो मुझसे बहुत प्यार करते हैं। जब तुम वापस मिलोगे ना, मैं तुम्हें इनसे ज़रूर मिलवाऊंगी। तुम मुझे अपना कॉन्टैक्ट नंबर ज़रूर देना। हाँ ज़रूर, क्यों नहीं। क्या तुम अपने नाना के साथ रहती हो? इसने एक बार फिर से इस मौज़ू को छेड़ा था। नहीं, अरे नहीं, मैं तो अपने हॉस्टल में रहती हूँ। मेरे नाना एक बहुत बड़े गांव में रहते हैं और वहाँ इनकी हवेली है। वो बहुत अमीर हैं और मुझे बहुत सारे पैसे भी देते हैं। मैं तो इन पैसों को खर्च ही नहीं कर पाती, लेकिन फिर भी मेरे नाना मुझे बहुत सारे पैसे दे देते हैं। कभी कभी समझ ही नहीं आता कि मैं इतने पैसे का क्या करूँगी। वो इसके साथ साथ चलते हुए कह रही थी, जबकि वो तो कुछ और ही जानने के चक्कर में था।
वो देखो गाड़ी जा रही है, इसका मतलब है इस तरफ सड़क है। वो कुछ और, और पूछने ही वाला था कि अचानक रिदम ने बोलना शुरू कर दिया। सामने पहाड़ से एक काले रंग की गाड़ी जाती हुई नज़र आ रही थी और गाड़ी की स्पीड देखकर अंदाज़ा लगाना मुश्किल न था कि वो एक प्लेन सड़क जा रही है। हाँ यकीनन वहाँ पर सड़क होगी, चलो आओ जल्दी से वहाँ पहुँचते हैं, हो सकता है वहाँ से हमें कोई लिफ्ट मिल जाए और वापस होटल पहुँच सकें। वो इसका हाथ थामते हुए इस जानिब बढ़ने लगा तो फ़िलहाल इसके लिए सबसे ज़रूरी होटल वापस पहुंचना था। बाकी सारी बातें तो नाना जान बता ही सकते थे। अगर ये दादा दादा जान की नवासी थी तो इसकी कज़न थी, यानी इसकी फुफ्फो की बेटी थी, लेकिन इन इसके हिसाब से तो इसकी कोई फुफ्फो नहीं थी, ना ही घर में कभी भी दादा जान की किसी बेटी का जिक्र किया किया गया था और ना ही कभी फुफ्फो के हवाले से कोई रिश्ता मिला था। तो फिर ये इन इसकी कौन सी फुफ्फो की बेटी निकल रही थी, इसका अंदाज़ा और दादा जान की बेशुमार मोहब्बत इस बात की गवाह है कि वो इनकी बहुत करीबी है। किसी दूसरे की बेटी पर अपनी दौलत खर्च करना या फिर उसे इतनी इज़्ज़त देना इसकी समझ से बाहर था। इसके दिमाग में बहुत सारी उल्टी सीधी चीज़ें आ रही थी जो वो सोचना ही नहीं चाहता था। वो यहाँ बहुत खुश थी। ज़रियाम भी उसे बहुत अहमियत दे रहा था। वो हर वक्त इसके साथ रहता, अपने प्यार भरी मीठी मीठी शरारतों से वो हर दिन उसे अपने करीब से करीब तर कर रहा था। वो उसे पूरी मरी घुमाने फिराने कर ले लेकर जा रहा था। वो इससे पहले मरी कभी भी नहीं आई थी, तो ऐसे में ज़रियाम की इतनी तवज्जो इसके लिए बहुत खुशी का बायस बन रही थी। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता उसे अजीब सा खौफ आने लगा था। उसे ऐसा लग रहा था कि वो मुसलसल किसी की नज़रों के हिसार में है, कोई मुसलसल इस पर निगाहें जमाए हुए है। वो ज़रियाम के बिना ख़ुद को बहुत खौफजदा महसूस करने लगी थी। वो हर वक्त इसके आसपास रहती, उसे अकेले छोड़कर वो ख़ुद भी नहीं जाना चाहता था। वो इसके साथ बाहर आई तो यहाँ भी उसे वही सब महसूस होने लगा। वो आगे पीछे हर तरफ ध्यान से देख रही थी। उसकी खौफजदा नज़रें हर तरफ जा रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे ऐसा क्यों महसूस हो रहा है, लेकिन अब उसकी छठी हिस्स हर चीज़ का इस चीज़ का इशारा कर रही थी कि कोई तो है जो हर वक्त इसका इस पर निगाहें जमाए हुए है। क्या हुआ, तुम इतनी डरी हुई क्यों हो, सब ठीक तो है ना? उसे अपने साथ बाहर लेकर आया तो यूं ही उसे आगे पीछे नज़रें दौड़ाते हुए देखा। मुझे डर लग रहा है, ऐसा लग रहा है कोई मुझे हर वक्त देख रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे आप मुझसे दूर जाएंगे तो यहाँ कोई आ जाएगा। प्लीज़ आप मुझे छोड़कर कहीं मत जाइएगा। डार्लिंग क्या हो गया है तुम्हें, इस तरह से डर क्यों रही हुई? यहाँ पर मेरे और तुम्हारे अलावा और कोई नहीं है, और बाकी ये हनीमून कपल्स प्लस है हमारे अलावा और इस जगह पर बहुत सारे लोग हनीमून मनाने के लिए आए हुए हैं। लोग आगे पीछे घूम रहे हैं, शायद इसीलिए तुम्हें ऐसा लग रहा है। शायद तुम रश वाली जगह पर पहले कभी नहीं आई।
इस जगह काफ़ी रश है, आओ नीचे की तरफ चलते हैं, वहाँ नीचे रेस्टोरेंट है। तो इसका हाथ थामते हुए बोला तो इसने फ़ौरन इसके हिसार में अपनी जगह बनाई थी, जबकि वो इसके गिर्द अपनी बाहों का घेरा बनाता नीचे की तरफ जाने लगा। वो उसे बताना चाहती थी, सिर्फ यहाँ ही नहीं बल्कि जब से यहाँ मरी आई हुई है वो मुसलसल ख़ुद को किसी की नज़रों के हिसार में महसूस कर रही है। लेकिन फ़िलहाल ज़रियाम का मूड ख़राब नहीं करना चाहती थी। वो यहाँ आकर बहुत खुश लग रहा था और अमाया को इसकी मुस्कुराहट बहुत दिलकश लगती थी। वो इसकी मुस्कुराहट मानिंद नहीं करना चाहती थी। वो पहली बार यूँ इतने लोगों में आई थी तो हो सकता था कि ये सब सिर्फ इसका वहम हो। तो ऐसे में ज़रियाम को परेशान करना उसे बहुत अजीब लग रहा था। उसने अपना डर खुद तक ही रखा। लेकिन फिर भी ज़रियाम इसकी खामोशी को नोट कर चुका था और अब वो इससे बातें करते हुए इसके डर को कम करने की कोशिश कर रहा था। कभी वो मुस्कुरा देती तो कभी फिर से आगे पीछे देखना शुरू कर देती। वो इसका यूँ बार बार आगे पीछे देखना ज़रियाम को भी परेशान कर रहा था। इसके दुश्मनों की कमी नहीं थी। मुमकिन था इसके दुश्मनों में से ही कोई इसकी बीवी को डिस्टर्ब करने की कोशिश करता था या उसे डराना चाहता। लेकिन ये सोचते हुए उसे अजीब लग रहा था। वो दुश्मनी भी मयारी लोगों से करता था। ज़रियाम शाह दुश्मन भी सोच समझ कर बनाता था। ऐसा इसकी इसका कोई दुश्मन नहीं था जो उसे छोड़कर इसकी बीवी को टारगेट करता। थोड़ी देर वहाँ बैठकर वो उसे अपने साथ लॉन्ग ड्राइव पर ले गया, जहाँ जाते हुए वो पुरसकून थी हो गई थी और उसे पुरसकून देखकर वो ख़ुद भी पुरसकून होकर इस वक्त इंजॉय करने लगा था। इनकी वापसी रात को बहुत देर से हुई थी। खाना वो रास्ते से होटल में खाकर आए थे। कमरे में आते ही वो थक कर सो गई थी, जबकि वो मुसलसल यही सोच रहा था कि आखिर ऐसा कौन कर सकता है। उसने तीसरी दफ़ा स्टाफ रूम में जाने का फ़ैसला किया था। वो दोनों इन इसके साथ साथ ही आ रही थी। आजकल पेपर सर पर आ रही थी तो सर ने सख्ती से छुट्टियां करने से मना कर रखा था। ऐसे में इसके एक हफ्ते की छुट्टी वाली एप्लीकेशन ऑफिस में जाती और मंजूर होकर वापस आती है, ऐसा तकरीबन नामुमकिन था। बाकी दो टीचर्स को तो इसने आज मुतमईन कर लिया था कि वो अपनी बहन से तैयारी कर लेगी, लेकिन अपने भाई की शादी पर किसी तरह का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकती और टीचर्स इसकी काबिलियत से भी अच्छी तरह से वाकिफ़ थे। दो टीचर्स ने तो इसकी एप्लीकेशन पर साइन भी कर दिया था। बाकी मसला इसके क्लास इंचार्ज सर, सर यशाम अमर का था, जिससे बात करते हुए भी वो घबरा रही थी, क्योंकि वो पिछले कुछ टाइम से इसका कोई भी टेस्ट इतना काबिल कबूल नहीं था जिसकी बिना पर उसे छुट्टियां बासानी मिल सके। तो ऐसे में वो परेशान थी।
परसों क्लास टेस्ट के बाद इसकी बहुत इंसल्ट भी हुई थी और कल का टेस्ट भी काफ़ी बुरा था, लेकिन कल अच्छा ना होने के बावजूद सर ने कुछ नहीं कहा था। बल्कि इसका टेस्ट चेक करते हुए वो ना जाने क्यों सर सर या शाम अमर के लबों पर मुस्कुराहट आ गई थी और फिर उन्होंने एक बार फिर से इस टेस्ट को समझाया था। लेकिन ये मनहूस टॉपिक इतना अजीब था कि हर बार इसके सर के ऊपर से ही गुजर जाता। एक दो दफ़ा उन्होंने दूसरे टीचर्स से भी मदद लेनी चाहिए थी और सारी क्लास को इस मसले में कोई गरा देकर दूसरे टीचर्स ने भी कहा था कि इतना अहम टॉपिक नहीं है, उसने उसे आपको बाद में भी पढ़ाया जा सकता है, लेकिन सर शाम के दिमाग में न जाने क्या चल रहा था। वो तो जैसे इस टॉपिक के पीछे लगे ही थे, हर हाल में समझाने की कोशिश कर रहे थे। उसने स्टाफ रूम के अंदर देखा तो उसे सर शाम के साथ दो टीचर्स और बैठे नज़र आए। मैं नहीं जा रही हूँ, मुझे नहीं जाना, मुझे नहीं चाहिए छुट्टियाँ, मैं बिना बताए कर लूँगी और वापस आकर बेइज्जती करवा लूँगी। वो वापस पीछे मुड़ते हुए इनसे कहने लगी, तो नहीं तुम जाओगी, ये रूल्स के ख़िलाफ़ है, तुम्हें अपनी छुट्टियों से पहले सर को बताना पड़ेगा। तुम छुट्टियाँ चाहिए तुम्हें छुट्टियाँ चाहिए वरना अंजाम के ज़िम्मेदार तुम खुद होगी। मिशा ने उससे समझाने की कोशिश की थी जब अचानक ही वो स्टार रूम स्टाफ रूम से निकल कर बाहर आया। आप लोग यहाँ बाहर खड़ी क्या कर रही हैं? वो सीधे इनके पास आया था। जब मिशा ने इसके हाथ से एप्लीकेशन छीन कर सर की तरफ कर दी, जिसे उसने फ़ौरन थाम लिया था। सर, हरम के भाई की शादी है और उसे छुट्टियाँ चाहिए। दो टीचर्स ने उसे इजाज़त दे दी है, आपके साइन की ज़रूरत है। फिर हम उसे प्रिंसिपल ऑफिस में सब सबमिट करवा देंगे। वो एक ही सांस में तेज़ से बोल चली बोलती थी बोली थी, जबकि हरम सर झुकाए अपने हाथों की उंगलियां चटकने में मसरूफ़ हो गई। आप दोनों ने हरम के असिस्टेंट की नौकरी कब से संभाल रखी है? वो पेपर्स खोल कर खुद दरख्वास्त पर साइन करने लगा। जब इसके सवाल पर पहले तो इन तीनों ने हैरत से उसे देखा, फिर खुद भी हंस दी। वो सर, हम कब से कह रहे थे कि आपसे साइन लेने के लिए चले, लेकिन ये बार बार वापस जा रही थी तो इसलिए हम इसके साथ आना पड़ा। नज़मी ने मुस्कुराते हुए बताया। इन इनमें से किसी को भी उम्मीद न थी कि सर वो इतने सुकून से साइन कर देगा। और आप क्यों नहीं आ रही थी मिस हरम? आपने उसने मुस्कुराते हुए अब हरम से सवाल किया था। सर, वो टेंशन थी टेस्ट की, हम में से वो टॉपिक किसी से भी हैंडल नहीं हो रहा और फिर आपने छुट्टियां करने से भी मना कर दिया है, तो ऐसे में अरम काफ़ी टेंस थी, पता नहीं उसे छुट्टियां मिलेंगी या नहीं। वो टॉप वो टॉपिक काफ़ी ज़्यादा अहम है जिसे आप लोगों को हर कीमत पर हैंडल करना पड़ेगा और हरम को भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं, उसका भी हैंडल हो जाएगा। अपने भाई की शादी को एंजॉय करो और टॉपिक के हवाले से तुम्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो मैं तुम्हें करवा लूँगा।
वो एप्लीकेशन उसे वापस करते हुए पुरअसरार अंदाज में मुस्कुराकर वहाँ से अंदर चला गया था, जबकि अमीशा और नाज़मीन तो इसके मुस्कुराने पर ही इतनी खुश हो गई थी। टॉपिक के हवाले से उसने क्या कहा उन्होंने ध्यान नहीं दिया। मुबारक हो, छुट्टियाँ मिल गई हैं, अब एंजॉय करो खुदाश भाई की शादी को। वो दोनों इससे गले मिलते हुए कह रही थी, जबकि छुट्टियों की खुशी तो उसे भी बहुत ज़्यादा थी। अब वो भी अपने भाई की शादी को खुलकर एंजॉय कर सकती थी, लेकिन सर उसे टॉपिक किस तरह से तैयार करवाएंगे ये बात उसे समझ में नहीं आई थी। लेकिन फ़िलहाल उसने इस चीज़ पर अपना दिमाग खपाना ज़रूरी नहीं समझा। आज शाम आखिरी पेपर दे के आई थी। अब वो बिल्कुल पुरसकून थी। अब जो भी उसे तंग करना चाहता था खुलकर कर सकता था, क्योंकि सबसे अहम काम तो हो गया था। हरम तो सुबह काफ़ी परेशान लग रही थी ये सोच के कि उसे छुट्टियाँ मिलेंगी या नहीं, जबकि अपना आखिरी पेपर देकर वो स्टाफ रूम में आई थी और वहाँ टीचर्स को शादी का कार्ड दे दिया था। उसकी टीचर्स ने कहा था कि उसे फ़िलहाल शादी नहीं करना चाहिए थी, बल्कि उस इस तरह की किसी बड़ी ज़िम्मेदारी को संभालने से पहले अपनी पढ़ाई मुकम्मल करनी चाहिए है करनी चाहिए। सभी लोग जानते थे कि इसका एक ख्वाब है, वो अपने ख्वाब को लेकर आगे बढ़ रही है। ऐसे में उसकी शादी की खबर सबके लिए काफ़ी हैरान कुन थी। उसने कह दिया था कि इसकी फैमिली इसकी शादी पर ज़ोर दे रही है और वो अपनी फैमिली के ख़िलाफ़ नहीं जा सकती, और जहाँ तक बात इसके ख्वाबों की है तो अपने ख्वाब पूरे करने के लिए वो किसी भी हद तक चली जाएगी। खदाश इसके साथ क्या करने वाला था और आगे इसकी ज़िंदगी में क्या होने वाला था, ये सोचे बिना इसने अपने आप के लिए एक चैलेंज तैयार कर लिया था। वो हमेशा से लड़ती आई थी अपने ख्वाबों के लिए, आइंदा भी लड़ने को तैयार थी। वो बाहर आकर बैठी जब प्योन ने उसे बताया था कि इसकी गाड़ी आ चुकी है। आज भी इतना जल्दी वो इतनी जल्दी क्यों आ जाता था उसे लेने के लिए। अपना सामान समेट कर बाहर निकल आई थी। शुक्र है आज मोहतरमा जल्दी निकल आई। जल्दी आओ, लहंगा पसंद करने जाना है। अम्मा ने कहा था कि आज ये काम हर कीमत पर करना है। वैसे मेरा इरादा तो हरम के साथ जाने का था, लेकिन वो अभी तक अपने कॉलेज से फ़ारिग नहीं हुई, तो सोचा कि तुम ही पसंद कर लोगी। वैसे भी पहना तो, तो तुम्हें ही है। वो गाड़ी में बैठते हुए उससे कह रहा था, जबकि वो सिर्फ हाँ में सर हिला गई। तुम्हें कौन सा कलर पसंद है? वो गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। मैं शादी के बाद अपनी पढ़ाई जारी रखूँगी। मैंने पूछा कि कलर कौन सा पसंद है। इसके जवाब पर वो बदमज़ा होकर फिर से पूछने लगा। मैं कलर की नहीं कि कैरियर की बात कर रही हूँ, इसने तप कर जवाब दिया, जिस पर वो दिलकशी से मुस्कुराया। कैरियर की बात भी हो जाएगी, पहले कलर की बात हो जाए। हम लहंगा पसंद करने जा रहे हैं। मैं अपनी पढ़ाई जारी रखना चाहती हूँ। अगर आपने शादी के बाद मुझे मेरी पढ़ाई से मना किया या फिर आपकी कोई और डिमांड है तो आप मुझे अभी बता दें। अभी बताने से क्या होगा, निकाह तो हो चुका है। वो इसकी बात पर मुस्कुराते हुए बोला था। क्या मतलब आपका? अगर आप से निकाह हो चुका है तो मैं आपकी गुलाम बन चुकी हूँ।
और आप जो कहेंगे वो मैं करूँगी। वो हैरत से उसे देखते हुए कहने लगी। नहीं मोहतरमा, आप मेरे निकाह में आकर मेरी मनकुआ बन चुकी हैं और मज़ीद एक हफ़्ते में आप मेरी बीवी बन जाएंगी। पहले भी कहा था तुमसे, अब भी कहता हूँ, अपनी जगह और मकाम ठीक से समझ जाओ। वैसे शौहर अपनी बीवी की हर बात मानता है, हाँ, लेकिन अगर बीवी में बात मनवाने वाली काबिलियत हो तो। वो गाड़ी स्टार्ट करते हुए बोला। शौहर से बात मनवाने का हुनर सीख लो लड़, आओ लड़की, तुम्हारे लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। वो शो हो रहा था। आपने गाड़ी क्यों रोकी यहाँ? वो गाड़ी रोकने पर वो हैरत से उसे देखते हुए पूछने लगी। तुम्हें शोर से बात मनवाने की हुनर सिखाने के लिए। वो उसे खींच कर अपने करीब करते हुए इसके लबों को अपने लबों की कैद में ले चुका था। निशाम जो इस आफत के लिए हरगिज़ तैयार न थी, अचानक इसके कॉलर पर अपना हाथ सख्ती से जमा गई। खदाश पीछे हटा तो अगले ही लम्हे वो शीशे से जुड़ कर बैठी थी। अगर दरवाज़ा लॉक ना होता तो यकीनन गाड़ी से ही निकल जाती। ये भी एक तरीका है, इस तरीके से तुम शोर से बात मनवा सकती हो, लेकिन इसके लिए तुम्हें पहले, पहले अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ेगी, मतलब हुनर सीखना पड़ेगा। और मैं सिखाने के लिए भी तैयार हूँ, अगर तुम्हें किसी और से सीखने में शर्म आती है तो। वो गाड़ी वापस स्टार्ट करते हुए उसे तंग करने लगा था, जबकि इसके बदले बदले अंदाज दिशान को सख्त परेशानी में मुब्तला कर रहे थे। फाइनली इन दोनों को लिफ्ट मिल गई थी और अब इनका होटल का सफ़र दोबारा शुरू हो चुका था। इन दोनों ने खुदा का शुक्र अदा किया था। पहले भी वो दो गाड़ियाँ आई थी, लेकिन वो दोनों गाड़ी वाले अपने साथ इस ख़तरनाक कुत्ते को बिठाने को तैयार नहीं थे और अब तीसरी दफ़ा उन्हें कोई ऐसा इंसान मिल गया था जो ख़ुद भी कुत्तों से काफ़ी लगाव रखता था। रिदम को ख़ुद भी कुत्तों से ना सही लेकिन जानवरों से ख़ासा लगाव था, इसलिए इस, इस, इन दोनों के बात उससे बिल्कुल पसंद नहीं आई थी कि वो अपने साथ शाज़म के डोगी को बिठाने को तैयार नहीं थे, इसीलिए उसने भी इन दोनों को भेज दिया था और इसके साथ चलती रही थी। वो इसके लिए इतनी मुसीबत उठा सकता था तो क्या वो इसके कुत्ते के लिए थोड़ी देर पैदल नहीं चल सकती थी? गाड़ी ने इन दोनों को होटल के हदूद तक पहुंचा दिया था। अब आगे जाना इनके लिए मुश्किल नहीं था। शुक्र है हम लोग यहाँ तो पहुँचे। वैसे मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ये जंगल इतना लंबा है कि हमें आते हुए इतना वक्त लग जाएगा, या हम ज़रूरत से ज़्यादा ही चलते रहे हैं रास्ते की तलाश में। वो बोलते बोले जा रही थी, जबकि शाज़म उसे सुनते हुए कंधे उचकाकर आगे बढ़ रहा था। ड्राइवर चाचा ने तो उन्हें दूर से ही आते हुए देख लिया था। वो खुद ही आधे रास्ते में उन्हें रिसीव करने पहुंच चुके थे। वो चाचा के सीने से लगकर कितनी देर उन्हें मुतमईन करती रही कि वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन ड्राइवर चाचा को फिर भी बहुत सारी परेशानियां लाक थी। उन्होंने तो फ़ौरन ही दादा जान को फ़ोन करते हुए उन्हें बताया था कि वो दोनों बिल्कुल ठीक ठाक यहाँ पहुँच चुके हैं, जबकि ये जानकर उनको हैरत हुई थी कि शाज़म भी इस किस्से के बारे में कुछ न कुछ जान चुका है।
शाज़म बेबी, तुम कहाँ चले गए थे? मैं तुम्हारे लिए बहुत परेश, ज़्यादा परेशान थी। मुझे तो सारी रात परेशान से नींद ही नहीं आई कि तुम्हें कहीं इस ख़तरनाक जंगल में कुछ हो ना जाए। मारिया अचानक भागती हुई इसके पास आई और इसके सीने से लग गई। इसकी ये हरकत वहाँ मौजूद सबको ही नागवार गुजरी थी, जबकि ज़की जो इसको देखकर वहाँ आया था, मारिया की हरकत पर इसने मुँह फेर लिया था। तुम ठीक होना? काफ़ी परेशान था मैं, आना चाहता था लेकिन होटल की मैनेजमेंट ने हमें नीचे की तरफ नहीं आने दिया। बस ऊपर से ही तुम लोगों को ढूंढते रहे, पता नहीं तुम लोग किस तरफ निकल गए थे। ज़की इसकी नाजुक सी बिल्ली को इसके हवाले करते हुए बताने लगा कि शायद क्यूटी खुद भी उसे काफ़ी मिस कर रही थी। हाँ तुम्हें पता है हम जंगल में बहुत आगे निकल गए थे, वहाँ इतने ख़तरनाक जानवर थे, हमने वहाँ डायनासोर देखा और ना और पता वहाँ पर बहुत बड़ा। एक मिनट एक मिनट, डायनासोर तो दुनिया से नापैद हो गए हैं ना? वो हैरानगी से देखकर पूछने लगा था, जबकि शाज़म नफ़ी में सर हिलाता होटल की तरफ जाने जाना चाह रहा था। अरे दुनिया से नापैद हो गई, लेकिन यहाँ इस जंगल में हैं, मैंने देखे हैं। तुम्हें मुझ पर यकीन है ना? वो उसे यकीन दिलाते हुए बोली तो ज़की ने ना चाहते हुए भी हाँ में सर हिला दिया और मारिया को मुकम्मल नज़रअंदाज करते हुए ड्राइवर चाचा के साथ ऊपर की तरफ बढ़ बढ़ गया। मारिया भी खुद को इस हद तक इग्नोर करने पर खुद थोड़ी परेशान हुई, लेकिन शाज़म को छोड़ने का इसका कोई इरादा नहीं था। इसके गले लगने पर इसने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया रिस्पॉन्स नहीं दिया था, लेकिन इसकी इस हरकत पर इसने उसे कुछ कहा भी नहीं था। तुम रूम में चलो, मैं तुम्हारे लिए कुछ ऑर्डर करके आती हूँ। वो इसका हाथ थामते हुए बोली तो शाज़म ने उसे घूर कर देखा। ये बिल्ला तो इसके पीछे ही पड़ती जा रही थी। उसने हाँ में सर हिलाकर अपना हाथ इसके हाथ बाजू से निकाल लिया। ये छिपकली तो पीछे लगी ही है तुम्हारी। तुम तो कह रहे थे कि तुम इससे जान छुड़वाना चाहते हो और अब इसके साथ हम काफ़ी अच्छी गहरी लग दोस्ती लग रही है तुम दोनों की। रिदम शरारत से हंसते हुए बोली थी। इसके बाद पर वो बिना कुछ बोले कंधे उचकाते हुए अंदर की तरफ बढ़ गया, जबकि वो भी इसके पीछे ही आई थी, क्योंकि वो ज़की के चेहरे से अंदाज़ा लगा चुकी थी कि मारिया का होना ना होना इसके लिए कोई अहमियत नहीं रखता, तो फिर शाज़म इसमें इंटरेस्ट ले रहा था तो उसे क्या एतराज़ हो सकता था। तुम्हें यहाँ पर मैं नज़रें घुमाने के लिए नहीं, कुछ पसंद करवाने के लिए लेकर आया था। क्या तुम्हें अब तक कुछ भी कबूल काबिल कबूल नहीं लगा? वो इसके साथ ही मार्केट में आई थी, लेकिन यहाँ पर उसे कोई लहंगा पसंद नहीं आ रहा था, क्यों क्योंकि कोई भी इसकी चॉइस के मुताबिक नहीं था। बहुत खूबसूरत लगे हुए होने के बावजूद इसकी पसंद का कोई कलर यहाँ मौजूद नहीं था। नहीं, मुझे यहाँ पर कोई भी पसंद नहीं आ रहा, वो उसे देखकर मस्किन सूरत बनाकर बोली। कोई बात नहीं, अभी बहुत कुछ है देखने लायक, कहीं और चलते हैं। वो इसकी मायूस शक्ल देखकर बोला। अपनी पसंद का दूल्हा तो उसे नहीं मिला था, वो चाहता था कम अज़ कम अपनी पसंद का लहंगा उसे मिल जाए।
लास्ट मोमेंट में पे लहंगा लेना कौन आता है? ये सारी चीज़ें पहले करनी चाहिए थी आपको। एक ही दिन होता है पूरी ज़िंदगी में दुल्हन बनने के लिए, कम अज़ कम लहंगा तो ऑर्डर पर पहले ही तैयार करवा लेना चाहिए। अब ये लास्ट मोमेंट में कहाँ से मिलेगा? मुझे तो कोई भी पसंद नहीं आ रहा। वो सख्त बेजार लग रही थी। अब अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है तो हम हुआ है, हम तुम्हारी वजह से इतने लेट हैं तो तुम्हें बुरा लग जाएगा। लेकिन अब बुरा लगना है लगता है तो बेशक लगता रहे, क्योंकि यही असल वजह है। मैंने खुद ही तुम्हारा लहंगा तैयार करवाने के लिए नहीं दिया था, क्योंकि मैं चाहता था कि लहंगा तुम अपनी पसंद के मुताबिक खुद पसंद करके लो। अब तुम मेरी इस बात पर यकीन करती हो या नहीं, ये तुम्हारी मर्ज़ी है, लेकिन वजह यही है। अगर ऐसा था तो आप मुझे पहले बता देते। वो इसकी बात से इम्प्रेस हुए हुए बोली। तुम कुछ ज़्यादा ही मसरूफ़ थी पिछले दिनों। मैं नहीं चाहता था कि तुम डिस्टर्ब हो, फिर मुझ पर इल्ज़ाम लगा लग जाता कि दो किताबों में सप्लियाँ इस लहंगे की वजह से आई हैं, क्योंकि मैं तुम्हें अपने साथ लहंगा पसंद करने ले गया था। वो इतने मज़े से बोला था कि दिलशाम का मुंह खुला का खुला रह गया। अस्तगफिरुल्लाह, सप्लियाँ आएँ आपकी, अल्लाह ना करे कि मेरा कोई रिकॉर्ड ख़राब हो। आप तो चाहते ही यही हैं कि मैं फ़ेल हो जाऊँ और मेरे ख्वाब अधूरे रह जाएँ और आप पूरे ख़ानदान में सबसे ज़्यादा तालीम याफ्ता इंसान बन जाएँ, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। और ख़बरदार जो ये लहंगा वाला इल्ज़ाम मेरी मसरूफियात पर लगाया। अभी शादी में पाँच दिन बाकी हैं, मैं ख़ुद ही अपना लहंगा पसंद कर लूँगी। और मुंह बनाकर जाकर गाड़ी में बैठ गई, जबकि खदाश मज़े से इसके पीछे ही आया था। काशी डिज़ाइन से लहंगा लोगी, बस फ़ैसला हो गया। वो इसके गाड़ी में बैठते ही बोली थी। तो फिर पहले बता देती, हम ऑनलाइन ऑर्डर कर देते, इतना घुमा फिरा क्यों रही हो? यूनी के बाहर ये बता देती, बाज़ारों में चक्कर काटते काटते अब मुझे भूख लग गई है। वो गाड़ी स्टार्ट करते हुए बोला। दिलशाम ने उसे घूर कर देखा, वो उसे घुमा रही थी या वो खुद ही कभी उसे इधर तो कभी उधर लेकर जा रहा था। फजूल में इतना वक्त बर्बाद कर दिया। चलो आओ मेरे साथ लंच कर लो, तुम्हारे साथ आने का कुछ तो फ़ायदा हो। वो गाड़ी रेस्टोरेंट के बाहर खड़े करते हुए इससे कहने लगा। मैंने आपका वक्त बर्बाद किया है। वो सदमे से देखने लगी। बहस करने वाली औरतें अपने शोहर से बात मनवाने का हुनर नहीं रखती। वो उसे देखते हुए शरारत से बोला था। फिर से हुनर की बात पर वो फ़ौरन गाड़ी से बाहर देखने लगी थी। वैसे आज पूरा दिन हुनर सीखने के अलावा कोई अच्छा काम नहीं किया है तुमने। अगर तुम कहो तो एक और क्लास। दूर रहें मुझसे खुदा के लिए, मुझे भूख लग रही है। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलते हुए तकरीबन भागते हुए रेस्टोरेंट के अंदर चली गई, जबकि वो भी दिलकशी से मुस्कुराता हुआ इसके पीछे ही आया। तुम्हारी भूख तो मैं शादी के बाद ख़त्म करूँगा मिसेस, मेरी बाहों में आकर जब एक एक बात का हिसाब दोगी तब तुम्हें पता चलेगा कि खादाश काज़मी तुम्हारे मामले में कितना ज़ालिम है। और हुनर तो तुम्हें सीखने पड़ेंगे अगर तुम्हें अपनी बातें मनवानी हैं तो। माननी तो तुम्हें मेरी भी पड़ेगी। सारी अकड़ ना निकाल दी तो मेरा नाम भी खादाश काज़मी नहीं।
वो सुकून से गाड़ी लॉक करते हुए इसके पीछे ही आ गया था, जो रेस्टोरेंट के अंदर खड़ी इस, इसी के आने का इंतज़ार कर रही थी। वो तकरीबन भागते हुए अपने कॉलेज से बाहर निकली थी। चेहरे पर खुशी साफ इस बात का पता दे रही थी कि इसकी छुट्टियाँ मंजूर हो चुकी हैं। खदाश तो इसके चेहरे की रौनक देखकर ही खुश हो गया था, जबकि खदाश के साथ आगे अपनी सीट पर दिशाम को बैठे देख उससे बहुत खुशी हुई थी। वो बिना कुछ भी बोले पिछली सीट खोलकर अंदर बैठ गई थी, जबकि वो तो पता नहीं कौन से ध्यान में लगी हुई थी। उसे पता भी ना चला कि कब हरम का कॉलेज आया, कब गाड़ी रुकी और कब हरम पिछली सीट खोल सीट खोल कर बैठ गई। सॉरी हरम, मैं तुम्हारी जगह बैठ गई, तुम आगे आओ। उसने फ़ौरन ही दरवाज़ा खोला था। अरे नहीं नहीं, वो मेरी नहीं आपकी जगह है। इतने सालों से मैं आपकी जगह पर बैठी रही, लेकिन आज आप अपनी जगह पर बैठी हो। वैसे माशाअल्लाह आप दोनों प्यारे लग रहे हो एक साथ। मेरा दिल कर रहा है मैं आप दोनों की तस्वीर ले लूँ। बिल्कुल बेफिक्र रहें, कबाब में हड्डी बनने का मुझे कोई शौक़ नहीं है। मैं तो शादी से पहले टाइम देती हूँ आपको एक दूसरे के साथ स्पेंड टाइम स्पेंड करने के लिए। वैसे आज भी वीरू जल्दी पहुँच गए होंगे आपकी you, uni में। वो शरारत से भरपूर लहजे में पूछ रही थी। हरम हो गया मजाक बेटा, अब बस। उसे खदाश की आवाज़ सुनाई दी तो वो सीधी होकर बैठी। इससे पहले कि वो गाड़ी स्टार्ट करता, कॉलेज गेट से बाहर निकलते आदमी को देखकर उसे एक हैरत का झटका लगा था। ये कौन है? उसने अपनी हैरत को छुपाते भी छुपाए बिना हरम से पूछा था। मेरे खड़ूस टीचर हैं, इनकी आपके सामने बहुत तारीफ़ भी करती हूँ। इनका नाम सर शाम है और ये मेरी क्लास के इंचार्ज हैं। वो बड़े मज़े से बता रही थी। वो और कुछ बताती कि अचानक ही उसे अपनी तरफ देखते पाकर यशाम ने मुस्कुराकर इसकी जानिब कदम बढ़ाए थे। वो भी गाड़ी से निकल आया था। अस्सलाम वालेकुम, मुबारक हो, शायद आपकी शादी है। इससे हाथ मिलाते हुए यशाम ने मुस्कुराकर कहा था। जी खैर मुबारक, मेरी शादी है। क्या हम पहले मिल चुके हैं? खदाश ने अपनी हैरत छुपाए बिना इससे पूछा था। हो सकता है हम पहले मिले हों, लेकिन मेरा ताल्लुक लंदन से है। मैं यहाँ तकरीबन साढ़े चार महीनों से इस कॉलेज में जॉब कर रहा हूँ। इसकी हैरत पर इसकी दिलकशी में इजाफ़ा हुआ था। फिर शायद ये मेरी गलतफहमी होगी। हो सकता है कि हरम को लाते या ले जाते वक्त मैंने कहीं देखा हो। खदाश ने बात ख़त्म करने वाले अंदाज में कहा तो इसने भी कंधे उचका दिए। वैसे मैं आपके निकाह में भी आया था, हो सकता है आपने मुझे तब देखा हो। वो वापस गाड़ी की तरफ जाने लगा जब ये शाम ने मुस्कुराते हुए कहा, शायद इसका मतलब हुआ कि आप मेरी शादी पर इनवाइट हैं, शादी पर मुलाकात होगी। वो मुस्कुरा कर कहने लगा। नहीं, मैं आपकी शादी पर इनवाइट नहीं हूँ। आपकी बहन ने मुझे इनवाइट नहीं किया, वो सिर्फ अपने दोस्तों को ही इनवाइट करती है। इसने एक नज़र हरम की तरफ देखा जो इनकी बातें सुन तो नहीं पा रही थी, लेकिन इन दोनों को अपनी तरफ मुतवज्जह देखकर थोड़ी नर्वस हो गई थी। कहीं सर ने इसकी शिकायत तो नहीं कर दी।
हाँ हाँ मैं माज़रत ख्वाह हूँ, आप मेरी शादी पर ज़रूर आ रहे हैं। मैं इसने ना सही लेकिन मैंने आपको इनवाइट किया है। याद रखिएगा। ख़ादाश ने दोस्ताना अंदाज में कहा तो यशाम ने हाँ में सर हिला दिया। अब्दुल्ला खुद इनवाइट कर रहा है तो हम इनकार कैसे कर सकते हैं, वो मुस्कुराते हुए इससे बोला था। ये हुई ना बात, तो शादी पर मुलाकात होगी। वो मुस्कुराते हुए इसके गले लगकर वापस अपनी गाड़ी की तरफ आ गया था, जबकि यशाम चेहरे पर पुरअसरार मुस्कुराहट लिए अपने हाथों में मौजूद की चेन को घुमाते हुए वापस अंदर की तरफ चला गया था। अगर मुझे पता होता कि तुम यहाँ सिर्फ सोने के लिए आने वाली हो तो ये काम हम घर पर भी कर पूरा कर सकते थे। उठो, आज एक और जगह पर लेकर चलता हूँ तुम्हें। वो नहाकर निकला तो इसको अब तक बिस्तर में घुसे पाकर कहने लगा, मेरा कहीं जाने का दिल नहीं कर रहा इतनी सर्दी में। मैं बिस्तर से भी नहीं निकलना चाहती हूँ। आपको घूमने की पड़ी है, आज हम कहीं नहीं जाएंगे, कमरे में ही रहेंगे। वो फैसला करते हुए बोली तो ज़रियाम के लबों पर गहरी मुस्कुराहट और आंखों में शरारत चमकी थी।